Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं shahi tukda. बहुत ही टेस्टी स्वीट है, साथ ही साथ इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसको बार-बार बनाना चाहेंगे। इसे हम घर रखी चीज़ों से ही बना सकते हैं। दूसरा, हम इसे कोई मौसम में भी बना कर खा सकते हैं। सर्दी हो या गर्मी, दोनों ही मौसम में ये बहुत अच्छा लगता है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में एक किलो दूध ले लेंगे, उसको हाई फ्लेम पर रख देंगे। एक प्याली मलाई ऐड करेंगे और इसको पकाएंगे। इसको गाढ़ा होने तक इसको पकाते जाएंगे हाई फ्लेम पर, जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए इसको पकाते जाएंगे। नेक्स्ट एक बाउल लेंगे, एक बाउल में दो कप पानी ऐड करेंगे, एक कप चीनी ऐड करेंगे, उसको बाउल होने के लिए रख देंगे जब तक हमारी चाशनी ना बन जाए। इसको मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे दो से तीन मिनट तक, जब तक हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, हमें हल्का सा ही गाढ़ा होने देंगे जब तक ये अच्छे से चिपचिपा ना हो जाए। इसको हाथ से देख लेंगे, ये जब तक चिपचिपा होने लगे और ये चाशनी हमारी तैयार है। इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। फ्लेम पर पैन रख देंगे, उसमें ऐड करेंगे देसी घी, ब्रेड के स्लाइस रख देंगे, उसको फ्राई करेंगे। आप ब्रेड को टू पीसेस में भी कर सकते हैं। उनको हल्का सा ब्राउन कलर आने तक इनको फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट तक। अगर घी ऐड करोगे, घी का टेस्ट अलग ही आएगा शाही टुकड़े में। कर दोनों साइड से हल्का सा ब्राउन कलर आने तक इनको फ्राई करते रहेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही करेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे। इसको दोनों साइड से ही हल्का सा ब्राउन कलर आने तक इनको फ्राई करते ही जाएंगे। सभी ब्रेड्स के स्लाइस ऐसे ही ब्राउन कर लेंगे। आप टू पीसेस में करना चाहते हो कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। ये देखिए हमारा दूध भी अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार छोटी इलायची खोलकर ऐड कर देंगे। इसकी खुशबू अच्छी आती है। दो से तीन मिनट तक इसको और पकाएंगे। ये देखिए हमारा दूध गाढ़ा हो चुका है। इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये है नेक्स्ट प्रोसेस पर। आप जिसमें इसको सेट करना चाहते हो कर सकते हो। मैं बॉक्स में इसको सेट कर रही हूँ। ब्रेड की एक लेयर लगा देंगे।
जो कॉर्नर्स रह गए हैं उसमें भी अच्छे से लगा देंगे। चाशनी ऐड कर रही हूँ, अच्छे से चाशनी लगा देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे जो हमने दूध तैयार करके रखा था उसको लगा देंगे। अगर आप बाद में भी इसको लगाना चाहते हो लगा सकते हो। मैं हर लेयर में दूध को अच्छे से लगाऊंगी। इसको अच्छे से फैला देंगे। ये देखिए कितने बढ़िया से हमारे लेयर लग चुकी है। अब हम दूसरी लेयर ऐसे ही लगाएंगे, सेम ऐसे ही। तीन लेयर लगा रही हूँ मैं, आप दो लेयर लगा सकते हैं। हमारी तीसरी लेयर है, इसको अच्छे से सेट कर देंगे जिसे हमारे कोने में अलग रह गए हैं उसमें भी अच्छे से लगा देंगे ब्रेड के स्लाइस। अब हम चाशनी ऐड करेंगे अच्छे से, चारों तरफ चाशनी अच्छे से लगा देंगे। आप ब्रेड के स्लाइस चाशनी में भी लगा कर रख सकते हैं। जो गाढ़ा दूध रखा हुआ था उसको ऐड कर देंगे ऊपर से, ऊपर से अच्छे से ऐड करना है। तीन लेयर लग चुकी है। अब हम इसके ऊपर कुछ बारीक कट किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। को कवर करके दो घंटे के लिए रख देंगे। ये देखिए हमारा shahi tukda तैयार है। चलिए इसको सर्व करते हैं। गाइस, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।